आप फिर से आपके पास आ रही हूं। वाकई में जिस तरह से तमाम तर्क हम यहाँ पर सुन रहे हैं राजीव, क्या दिख रहा है इंडिया गठबंधन की तैयारी के आगे ये मोदी मैजिक इस बार कितना काम करेगा?
देखिए पूजा, मैं राजनीतिक इतिहास का विद्यार्थी हूं और तो इसलिए कई बार जो वर्तमान में घटता है उसको जो इतिहास में घटा हुआ है उससे जोड़ के भी देखता हूं और बताता भी हूं। अभी जो स्थिति है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी की वही स्थिति है जो एक समय में मैंने देखा तो नहीं है लेकिन जितना पढ़ा है उसके हिसाब से जो एक समय में स्थिति कांग्रेस पार्टी और इंदिरा जी की थी और लोकप्रियता के उस चरम स्तर को शायद पार भी कर गए हो नरेंद्र मोदी, तो मैं उस वक्त का गवाह नहीं हूं, तो इसमें आश्चर्य की बात नहीं होगी। अब सवाल ये उठता है कि जब सारे विपक्षी दल इंदिरा गांधी के खिलाफ एक हुए तो उनको चुनाव में करारी हार मिली। तो इसी आधार पर इंडिया गठबंधन बनाया गया है कि सारे लोग एक साथ मिल जाएं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हराना मुश्किल नहीं होगा। ऐसा लगता भी है कि अगर सब मिले तो एक मुकाबला अच्छा होगा, हार जीत की बात अलग है। लेकिन एक फर्क जो आप उस समय के और इस समय के नेताओं में देखेंगे तो पहली बात तो जयप्रकाश नारायण की क्रेडिबिलिटी वाला नेता इस समय हिंदुस्तान में है ही नहीं कोई, कोई भी, चाहे सत्ता पक्ष का हो, जो क्रेडिबिलिटी जेपी की थी वो किसी की नहीं है। और दूसरी बात, उन्नीस सौ इमरजेंसी जब लगी उसके बाद उस समय के नेताओं के आप नाम याद कीजिए, चंद्रशेखर, करुणानिधि, एन टी रामाराव, देवी लाल, बीजू पटनायक, मुलायम सिंह यादव, चौधरी चरण सिंह, ये सारे नेता, मधु लिमये, मधु दंडवते, जॉर्ज फर्नांडिस, ये सारे नेता उस समय सक्रिय थे और आप इनमें से किसी के पिता का नाम नहीं जानते थे, तब भी नहीं जानते और अब भी नहीं जानते। ये सारे नेता सेल्फ मेड थे। ज्योति बसु ये सेल्फ मेड नेता थे और समाज में और अपनी पार्टी में, अपने राज्यों में, अपने क्षेत्र में इनकी अपनी एक क्रेडिबिलिटी थी।
हम्म।
आज के जो विपक्ष के नेताओं में सिर्फ पांच को अगर आप छोड़ दें, बाकी सारे पार्टी प्रमुखों के पिता का नाम आप जानते हैं। एक ममता बनर्जी, दूसरे शरद पवार, तीसरे नीतीश कुमार, चौथे लालू यादव, पांचवें अरविंद केजरीवाल। ये पांच नेता सेल्फ मेड नेता के तौर पर मुझे दिखाई देते हैं। उनमें लालू जी की अब वो तबीयत साथ नहीं दे रही। इस मामले में भी नरेंद्र मोदी को मैं लकी मानता हूं कि उनके सामने विपक्ष में इस समय न कोई लालू यादव है, न कोई मुलायम सिंह है, न कोई चंद्रशेखर है, न कोई मधु दंडवते है, न कोई जॉर्ज फर्नांडिस है, न कोई राज, राज नारायण है।
हम्म।
ये भी उनके लिए आ, बड़ा भाग्य की बात है कि विपक्ष में जो नेता है, तो मेरी दृष्टि में ये सिर्फ पांच नेता हैं जो सेल्फ मेड है, बाकी, बाकी सारे पार्टी के प्रमुखों के पिता का नाम आप जानते हैं। तो इन पांच में लालू जी अस्वस्थ हैं, और नीतीश जी अपनी उम्र के साथ बढ़ते उनकी क्रेडिबिलिटी पे बहुत बड़ा सवाल है। तो भारतीय जनता पार्टी को अगर हाल के चुनाव में और सियासी शतरंज पर मात देते शह और मात का खेल किसी ने खेला है तो वो अरविंद केजरीवाल है, वो ममता बनर्जी हैं और वो शरद पवार हैं। ये तीन ही नेता भारतीय जनता पार्टी को मुझे लगता है कि टक्कर दे पाने में सक्षम है। भारतीय कांग्रेस पार्टी सड़क और संसद दोनों जगह राहुल गांधी लड़ते भिड़ते तो दिखते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी में कुछ ना कुछ तो मिसिंग है जो चुनाव में और उसे आगे कहीं ना कहीं वो बीजेपी से मात खा जा खाती है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि शरद पवार, ममता बनर्जी और केजरीवाल, इन्होंने हर पिच पर बीजेपी से टक्कर ली है और जिसको कहते हैं ना कि लोहे का चना चबवाया है, तो उन्होंने आप राजनीतिक तौर पर देखिए, और ये तीनों इंडिया गठबंधन में आते हैं और जितना मुझे पता है ममता बनर्जी और शरद पवार इस मत के हैं कि साढ़े तीन सौ सीटों पर इंडिया गठबंधन अगर बीजेपी के साथ लड़े तब तो लड़ाई कुछ हो पाएगी, नहीं तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए वैसे भी रास्ता 2024 का अभी साफ ही दिखाई दे रहा है, तब तो सपाट हो जाएगा।
हम्म बिल्कुल, मैं चाहती हूँ।